आज दुनिया में ज्यादा तर लोग जिन लंबी बिमारियों से जूज रहे हैं, उनका हेड़कौर्टर पेट में हैं। अशुद्धियां समय के साथ एक कठा हो जाती हैं और आप भारी हो जाते हैं शरीर और सिर्थ दोनों में। ये तय करता है कि आप जीवन में किस तरह सोचते हैं, महसूस करते हैं और अनुभव करते हैं। हम खुद को रीसेट कर सकते हैं और क्या खाने के साथ हमारे रिष्टे को लेकर फिर से तालमेल में आ सकते हैं। देखिए ये लोस एंजिलिस में हुआ था। एक दिल का सर्जिन अपनी कार वो अपनी फॉर्ड मस्टैंग से थोड़ा प्रभावित था। वो उसकी कार थी। और वो उसे लेकर थोड़ा उत्साहित था और एक दिन वो थोड़े जटके खाने लगी। तो वो उसे लेकर मेकैनिक के पास गया और बोला कोई समस्या आ गई है कृपिया इसे ठीक कर दीजी। उसने कहा ठीक है डॉक्टर कल सुबह आना ये तयार मिलेगी। अगले दिन सुबह काम पर जाने से पहले वो वहां गया। परकार तयार नहीं थी। तो उसने कहा ठीक है शाम को आये ये तयार मिलेगी। वो शाम को आया वो तयार नहीं थी। उसने कहा क्या बात है तुमने सुभा कहा मैं तब आया तुमने शाम कहा मैं तब आया बात क्या है और वो मेकैनिक उस तरह के मूड में था वो बोला देखिए आप एक दिल के सर्जन है आप भी एंजिन ठीक करते हैं मैं भी एंजिन ठीक करता हूँ फिर ऐसा क्यू है कि आपक तो इंसानी जीवन और शरीर को तब ठीक करना चाहिए जब यह चालू हो वरना यह बेमतलब है ठीक है आप उस मौटम कर सकते हैं उसका kya मतलब होगा हमें इसको तब ठीक करना चाहिए जब यह चालू हो। अगर आप इस शरीर को तब ठीक करना चाहते हैं जब ये चलता फिरता हो तो आपको समझना चाहिए क्योंकि हम पाचन प्रक्रिया के बारे में बात कर रहे हैं इसके ये पड़ाव हैं शरीर में कुछ भीतर डालना पाचन समावेशन मलत्यागना ये खाने के चार आयाम हैं और पूरी प्रक्रिया है भोजन करना, पाचन, समावेशन, मलत्यागना आज की दुनिया में खाने का काम किसी भी समय हो रहा है लोग कहीं भी हों, बैठे हों, खड़े हों, दिन या रात में किसी भी समय लोग सिर्फ इसलिए खाते हैं क्योंकि इतना खाना मौजूद है मानवता के इतिहास में ऐसा कभी नहीं था लेकिन दुरभागे से, सौभागे से बहुत सारा खाना मौजूद है बदकिस्मती से लोगों को ये नहीं पता कि कब खाना है, कब नहीं खाना है जैसे समय में चक्र होते हैं देखिए हम समय को सिर्फ चक्रों से जानते हैं अगर धर्ती घूमती है एक चक्र इस तरह और हम कहते हैं कि एक दिन बीद गया वरना आपको पता ही नहीं चलेगा अगर चांद चक्र काटता है तो हम कहते हैं एक महीना हो गया अगर हम सूरज के चारों और एक चक्कर काटते हैं तो उसे एक साल कहते हैं तो हमारा समय का विचार असल में चक्र है हमारा जन्म और मृत्यू का सवाल ही चक्रिय है क्योंकि हमारी मा का शरीर चांद के चक्रों के साथ तालमेल में था सिर्फ इसी लिए हमारा जन्म हुआ वरना हम पैदा ही नहीं होते तो हमारा पूरा भौतेक अस्तित्व चक्रिय है पूरी आध्यात्मिक प्रक्रिया ही अगर आप चाहें तो हम उसमें जा सकते हैं दरसल महत्वपूर्ण है क्योंकि ये चक्रिय नहीं है क्योंकि चक्रिय का मतलब है कि आप चक्र काट रहे हैं अगर मैं कहूँ कि आप चक्र में घूम रहे हैं तो इसका क्या मतलब है आप चक्र में पढ़ गए हैं आप कहीं नहीं पहुँच रहे हैं अगर मैं आपको रेगिस्तान में छोड़ दूँ जहां यहां कुछ पहाड़ हैं, अगर कोई चीज ना हो, बस रेत हो, तब लोग चक्कर काटेंगे, इसका मतलब है कि आप कहीं नहीं पहुँच रहे हैं, कि आप गुम गए हैं, तो जिस पल आप पूरी तरह अपने शारिरिक और मानसिक धांचे के साथ अपनी पहचान बनान अगर आप इसे ठीक से व्यवस्थित करते हैं, तो ये एक अच्छा जूला है, पर आप कहीं नहीं पहुचेंगे, बच्चे एक जूले का मजा ले सकते हैं, अगर सभी बड़े लोग जूले में बैठकर गोल-गोल घूम रहे हैं और सोचते हैं कि वे कहीं जा रहे हैं, तो ये बहुत दुखद है, है ना, तो यही होता है, तो शरीर एक चक्र है, ये चक्र ग्रहों के चक्रों के साथ जुड़े हुए हैं, चांद के चक्रों से, सूरज के चक्रों से, सब कुछ, चांद के चक्र, सौर चक्र और प्रित्वी के चक्र, शरीर के लिए बहुत अगर व्यक्ति में जरूरी जगरुकता है तो वे देख सकते हैं कि किस दिन शरीर को खाने की जरूरत नहीं होती है। वहाँ एक पाटी है आप ठूंस कर खा लेते हैं भले ही आपका शरीर ना कह रहा हो आप खुद को भर लेते हैं। पर दूसरे हिस्सों को काम करनी की जरूरत है पाचन क्रिया के दूसरे आयामों को काम करनी की जरूरत है। पाचन कहते हैं पाचन पूरी आहार नली में होता है ना कि सिर्फ पेट में। समावेशन भी पूरी आहार नली में होता है अब सफाई सिर्फ आहार नली के जरिये ही नहीं होती है। सफाई को कोशिका के स्तर पर भी होनी की जरूरत होती है। अशुद्धियां समय के साथ एक कठा हो जाती है और आप भारी हो जाते हैं शरीर और सिर्फ दोनों में। अगर आप खुद को साफ नहीं करते तो समय के साथ ये एक कठा हो जाएगी। हम इसे कर्म कहते हैं क्योंकि जब ये कठा हो जाती है तो ये आपके सोचने, जीवन को महसूस करने, समझने और अनुभव करने को तै करने लगती है शायद लोग इसे ना समझें वे ये सोचेंगे कि मैं इसी तरह हूँ, यही मेरा स्वभाव है यह आपका स्वभाव नहीं है आपने इस तरह खुद को उलज़ा लिया है तो सफाई का प्रोसेस एक जरूरी बात है खाने में थोड़ा ब्रेक लेना क्योंकि दूसरे सिस्टम काफी हद तक अपने आप होते हैं आप उन्हें उत्तेजित कर सकते हैं पर वो अपने आप ही काम करते हैं खाना खाना आपकी इच्छा से होने वाला प्रोसेस है हालांकि बदकिस्मती से ज्यादा तर लोगों के लिए ये एक मजबूरी बन गया है इसे आपकी इच्छा से होना चाहिए मतलब मैं तब खाता हूँ जब मैं खाना चाहता हूँ मैं तब खाऊंगा जब मुझे खाना होगा मेरा हाथ तै नहीं करता कि कब खाना है अगर वहाँ कुछ है तो चाहे कुछ भी हो पता है लोग हर समय यही कर रहे हैं मेरे ख्याल से अगर हम अच्छी चॉकलिट्स आपके पास रखते हैं, तो आपका हाथ उन्हें खाएगा, आप नहीं. इसलिए खाना एक जागरुक प्रक्रिया होना चाहिए. इस जागरुकता को लाने के कई तरीके हैं. एक है उपवास करना. यूहीं खुद को खाना और पानी ना देने से सिस्टम को नुकसान हो सकता है. आपको जरूरी साधना से इसका सहयोग करना चाहिए. अगर आपके पास जरूरी साधना है, तो खाने की जरूरत कम हो जाएगी. देखिए, हमारी उर्जार सिर्फ खाने से नहीं आ रही है. सूरज की रोशनी, हवा, पानी. असल में, अगर आप योगिक विज्ञान में हम कहते हैं, कि अगर आप सचमुच में सिस्टम को ठीक रखते हैं, तो आपकी 60-70 प्रतिशत उर्जा इन तीन कारकों से आनी चाहिए. सूरज की रोशनी, हवा, पानी. बाकी 40 प्रतिशत खाने से आनी चाहिए. तब स्वाभाविक रूप से खाना खाने की मात्रा कम हो जाएगी. मुझे आपको अपने बारे में बताना चाहिए. जब मैं युवा था, तो मैं बहुत खाता था. मैं कभी मोटा नहीं हुआ, क्योंकि मेरी कतिविधी बहुत ज्यादा थी. पर आज मैं ज जितना 19 साल में था. बस एक बात ये है कि उस वक्त सारा वजन मेरे कंधों में था. अब इस गुरुत्वा कर्शन के लगातार मुझ पर काम करने की वजह से ये थोड़ा नीचे की ओर खिंच गया है. पर मैंने खुद को उपर उठाय रखा है. तो उपवास को एक प्रक्रि तो आप कुछ बहुत हलका लेते हैं. इसे फलाहार कहा जाता है. इसका मतलब है आप सिर्फ फल खाएंगे. क्योंकि फल ऐसा पदार्थ है जो लगभग 90 प्रतिशत पानी है. और आपको पानी को खाना चाहिए, पीना नहीं चाहिए. ये योगिक विज्यान है. जहां तक आपको पानी खाना चाहिए. आप जो भोजन कर रहे हैं, उसे लेकर आपको हमेशा जागरुक रहना चाहिए कि उसमें पानी की मातरा कितनी है. जैसे अगर आप दक्षन भारतिये में भोजन करते हैं, मैं पके हुए भोजन की बात कर रहा हूँ. अगर आप वो खाते हैं, या ये कम से कम हैं। यहां तक कि organic दुकानों पर भी ये एक महिने या कम से कम एक सब्ताह पुरानी होती है। कोई भी वहँआ जाकर ताजा ब्रेट नहीं लाने वाला और वैसे भी जिस तरह ब्रेट को बेग किया जाता है उसमें पानी नहीं होता है । बहुत बहुत कम पानी होता है और बिलकुल आप उसकी कमी पूरी करने के लिए साथ में कोककुला की एक बाल्टी या वैसा कुछ रखते हैं। मैंने एक बाल्टी कहा। एक बाल्टी? यह तो बहुत जादा कोकुला है। यह होता है, यह इतनी बड़ी है, पर यह उस तरह काम नहीं करता। अगर आप खाने के साथ कोई लिक्विड लेते हैं, तो पाचन प्रक्रिया के लिए जो जरूरी एसिड्स हैं, वो पतले हो जाते हैं। और आपकी पूरी पाचन प्रक्रिया बेहसर हो जाती है। क्योंकि जब अंदर जाने वाले खाने में पानी होता है, तो वो मदद करता है। पर अगर आप उसके उपर से कोई लिक्विड डालते हैं, तो आप देखेंगे कि भोजन काफी लंबे समय तक पेट की थैली में रहेगा। हम योगिक संस्कृती और जीवन में इसे लेकर हमेशा ही बहुत चिंतित रहे हैं कि हम नहीं चाहते कि भोजन धाई घंटों से ज्यादा हमारी पेट की थैली में रहे। धाई घंटों में इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मैंने क्या खाया है, कितना खाया है, इसे दूसरे हिस्सों में चला जाना चाहिए। अगर ये वहाँ रहता है, तो ये आपको सुस्ट बना देता है. ये आपकी बोध क्षमता को कम कर देता है, और आपका बोध का स्थर, बोध की तीवरता चली जाती है. जिसे आप नोटेस भी करते हैं. अगर आप को किया कॉफी या चाय के साथ भोजन करते हैं, तो आपको बहुत सारे लोगों ने इसे एक आदत बना ली है, लंच के बाद उन्हें सोना पड़ता है, ये इस तरह से है कि आप पेट्रोल पंप पर गए, आपने गैस भरवाई, उसके बाद आप एंजन चालू नहीं कर सकते, क्योंकि टैंक में गैस है, तो इसका यही मतलब है, तो ये पक्का करने के लिए कि पाचन प्रणाली पूरी प्रक्रिया में है, क्योंकि आज दुनिया में लोग ज्यादा तर जिन लंबी बिमारियों से जूज रहे हैं, उनका हेड़कॉर्टर पेट में है, हाँ, बहुत से लोगों के लिए ये उनके सिर्की ओर जा रहा है, पर ज्य ज्यादा तर हेड़कॉर्टर पेट में ही है, जो वे खाते हैं और जिस तरह से खाते हैं, तो वे इस तरह खा रहे हैं, अनुशासन लाने के लिए एक आसान चीज है, शायद महीने में एक या दो दिन आपको बहुत ही हलका भोजन करना चाहिए, ऐसा जो शरीर पर बहुत ह तो आप थोड़े भल या ऐसा कुछ ले सकते हैं, जो सिस्टम पर बहुत हलका हो, सोच पाचन प्रक्रिया और समावेशन प्रक्रिया को आराम देने का है, ताकि बाकी का शरीर कोशिका के स्तर पर सफाय शुरू कर सके, इसे सारी अशुधियों को बाहर निकाल फेकना चाहि प्रक्रिया और समावेशन प्रक्रिया और समावेशन प्रक्रिया